आज बड़ा ही मेरे को एक चीज़ देखे बदर में मार्केट गिया था बड़ा देखके में पचंगो हुआ मैंने वहाँ अमूल की ब्रेड देखी जी हाँ पर यह एक अमूल की ब्रेड मैंने देखी उशेंडविच ब्रेड तो पता चला है वेहां přावकिपर के बावसिन की ब्राउन प्र PackOD ब्रावन भीавай धी इंकी और होलगी भीड प्रेड वीध फी तो पस बैदने बेसिकली अमूल तो गुजरात का ब्रेंड है यहां नॉर्थ में हमारे अमूल की ब्रेंड मैंने फुर्स टाइम देखी तो आप रिली अस्टाउनिश्ट और यह पहले तो गुजरात में अवेलेबल होती थी महाराश्टरा में गुजरात में नासिक में पुने में अब यह अवेलेबल है क्योंकि मैं इनका जो बैग पड़ा था यह जो लिफाफा है इसके पर लिखाव गाजयाबाद में इन्होंने मैं इन्फेंट्रिंग यूनिट को ला है तो यह डेली न्सीयार में भी अवेलेबल अब हो बहुत अच्छा है और इसके अन्दर जैसे नॉर्मल थोड़ी सी सौगी टाइब धिली-धिली हो जाती है यह काफी स्टिफ मतलब खाने में इसका टेस्ट आपता एक जादा अच्छा लगता खाने में और इसका सैंडविच का जो लोफ है वो एक सैंडविच के बराबर है एक मतलब दूसरी ब्रेट आप टोस्टर में डालोग अब बटर से बनी यह देख सकते हैं आप लिखावा मेट फ्रॉम अवन बटर यहां और इसके इंदर मैं बता दूं यह मैदा से बनी है रिफाइंड फ्लोर से पर 100 ग्राम इसके इंदर 226 क्लोरीज है टोटल फैट 1.4 ग्राम ट्रांस फैट 0% है इसके अदर और डाइटरी फैबर कंटेंड नहीं लिखा हुआ इसके इंदर जो बहुत जादा इंपोर्टेंट है अड़ेट शूगर 2.1 ग्राम्स है प्रोटीन 6.4 ग्राम्स है तो मैं जैसे बता है कि मैं टेस्ट कर चूक हूं मेरे को बहुत अच्छी ब्रेट लगी यह और अब तो यह डेली में मि थाने बहुत अच्छी है यह ब्रेट दो वेरियंट्स में आती है 400 ग्राम्स की और 200 ग्राम्स की इसकी प्राइस थर्टी रुपीज के अप्रॉक्सिमेटली है और इसकी शेल्फ लाइफ है फाइव देज की है और फिरसे एक बर बोल देता हूं इसके हर सर्फिस पर लिखा अब बड़र तो इसको लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कीजिए का प्लीज आपकी सपूर्ट हमारे को चाहिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग आर चैनल थैंक यू सो मच